दिग्गज अदाकारा dina pathak ने फिल्मी जगत में अपनी एक अलग ही छाप छोड़ी है। इन्होंने कई सारी फिल्मों में अभिनय किया है। हालांकि इतनी कामयाबी हासिल करने के बाद भी ये ताउम्र किराए के मकान में रहीं और अपने जीवन के अंतिम दिनों में जाकर एक घर खरीद पाईं। गुजरात के अमरेली में 4 मार्च उन्नीस सौ बयासी को जन्मी dina pathak ने बलदेव pathak से शादी की थी। वो मुंबई में गेटवे ऑफ India के पास कपड़े सिलने की दुकान चलाते थे। बलदेव pathak से मिलते ही dina pathak को उनसे प्यार हो गया, जिसके बाद इन्होंने बिना देरी किए इनसे शादी कर ली। इनको दो लड़कियां हुईं। dina pathak की बड़ी बेटी ratna pathak shah और छोटी बेटी supriya pathak है। ratna की शादी nasiruddin शाह से हुई और supriya pankaj कपूर की दूसरी पत्नी हैं। dina pathak के पति बलदेव pathak राजेश खन्ना और दिलीप कुमार के कपड़े डिजाइन करते थे। उन्होंने ही राजेश खन्ना के लिए गुरु कुर्ता और ऐसे अन्य कपड़े डिजाइन किए थे। लेकिन राजेश खन्ना का कैरियर जब खत्म होने लगा तो dina pathak के पति की आमदनी भी कम होने लगी और इनकी दुकान तक बंद हो गई, जिसके कारण सारे परिवार की जिम्मेदारी dina pathak पर आ गई। वहीं बावन साल की उम्र में dina pathak के पति का निधन हो गया। dina pathak ने अकेले ही अपनी बेटियों की जिम्मेदारी उठाई और उन्हें अच्छे से पढ़ाया। फिल्मों के साथ साथ ये थिएटर में भी काफ़ी सक्रिय थीं, जिसके कारण dina pathak की दोनों बेटियां ratna और supriya थिएटर में आईं। कई सालों तक थिएटर में काम करने के बाद इन्हें फिल्म मिलने लगी। फिल्मों के अलावा dina pathak की बेटियां कई नाटकों में भी नजर आई हैं और आज ये जाना माना चेहरा बन गई हैं। मार्च उन्नीस सौ उन्यासी में फिल्म फेयर पत्रिका में dina pathak ने बताया था कि वो स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान काफ़ी सक्रिय थीं, जिसके कारण मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलेज से उन्हें निकाल दिया गया था। कॉलेज के बाहर निकाले जाने के बाद उन्होंने दूसरी कॉलेज में पढ़ाई कर अपनी बीए की डिग्री ली। dina pathak ने 120 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है और उनका अभिनय कैरियर 60 साल लंबा है। इन्होंने जीवन के अंतिम सालों में भी फिल्म में अभिनय किया। वहीं 11 अक्टूबर 2002 को मुंबई में उनकी मृत्यु हो गई। उस वक्त इनकी आयु 80 साल की थी। अपनी माँ को याद करते हुए बड़ी बेटी ratna ने एक बार कहा था कि हम पहले बहुत लड़ते झगड़ते थे, बाद में हमारा रिश्ता अलग तरीके का हो गया, हम दोस्त बन गए। मैं माँ से किसी भी विषय पर बात कर सकती थी। जब वो हमें छोड़कर गई तो मेरी प्यारी दोस्त बन गई थी। dina pathak ने कई यादगार रोल किए हैं, जिनके लिए ये आज भी जानी जाती हैं। ऋषिकेश मुखर्जी की फिल्म गोलमाल उन्नीस सौ उन्यासी में ये राम प्रसाद लक्ष्मण प्रसाद की नकली माँ बनी थी। लोगों को ये रोल काफ़ी पसंद आया था। फिल्म खूबसूरत में ये गुप्ता परिवार की कड़क मुखिया निर्मला गुप्ता बनी थी।
गुलजार की फिल्म मीरा उन्नीस सौ उन्यासी में इन्होंने राजा बीरमदेव की रानी कुंवरबाई का रोल किया था। गोविंद निहालनी की सीरीज तामस उन्नीस सौ अट्ठासी में इन्होंने बंतो की भूमिका निभाई थी।